नमस्कार साथियों, अगर आपका कुकर भी आपको इसी तरह परेशान कर रहा हो तो कुकर को ठंडा करके सबसे पहले इसका रबर निकाल देना है। रबर लूज़ होने के वजह से ही ये सारे प्रॉब्लम होते हैं। तो ये देख लीजिए कितना गंदा हो गया कुकर, और गैस तो इतना गंदा हो गया कि पूछिए मत। तो सबसे पहले इसको वॉश कर लेना है। अच्छे से वॉश करने के बाद अगर बहुत जल्दबाजी है तो फ्रीजर में से आइस क्यूब्स को निकाल लीजिए। जनरली फ्रीजर में आइस क्यूब्स होते ही हैं सब किसी के। आइस क्यूब में ये रबर को रख देना है और एक दो ग्लास पानी रख के पाँच मिनट ऐसे ही रहने देना है। पाँच मिनट में ये स्टिफ हो जाएगा और वापस से काम करने लायक हो जाएगा। तो इस tips को आजमा के ज़रूर देखिएगा। दूसरी हेल्पफुल tips है कि तीन चार घंटे रबर को फ्रीज़र में रहने दीजिए, जहाँ आइसक्रीम जमाते हैं ना वही फ्रीज़र, और इससे रबर बहुत स्टिफ हो जाता है और तीन चार बार वर्क करने के लायक हो जाता है। इसके बाद आप रबर को चेंज करवा लीजिए दुकान से। और तीसरी हेल्पफुल tips है, अगर आपके पास फ्रीज़र में रखने का टाइम नहीं है तीन चार घंटे, या आइस क्यूब्स भी नहीं है आपके फ्रिज में, कई बार ऐसा होता है कि आइस क्यूब्स नहीं होते हैं, तो बस फ्रिज का ठंडा पानी ले लीजिए और इसको एक मिनट तक इस रबर को धोते रहिए। फटाफट एक मिनट के अंदर ही ये एटलीस्ट एक बार तो खाना बनाने लायक हो ही जाएगा और तुरंत का तुरंत आपका खाना बन जाएगा। अब फोर्थ हेल्पफुल tips है कि ठंडा पानी ना हो तो क्या करें। जी हाँ, कई बार रेनी सीज़न में, विंटर सीज़न में हम लोग फ्रिज में ठंडा पानी नहीं रखते हैं, तब क्या करना है? तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप कोई भी कुकर ले लीजिए, ये दो तरह का कुकर दिखाया मैंने, ये दोनों तो अलग-अलग तरह के रबर है। ये तेल ले लिया है मैंने, ये मस्टर्ड ऑयल है, आप खाने का कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं। और इसको रबर के ऊपर में और अंदर साइड में, दोनों साइड में इसको अप्लाई कर देना है, लगा देना अच्छे से। बाहर साइड से पूरी तरह लग गया है, अब अंदर साइड से भी लगा देना है। एकदम अच्छे से लगाने के बाद इसको कुकर के ढक्कन में फिट कर देना है और ये हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। आप एक बार इस tips को आजमा के ज़रूर देखिएगा। एक बात हमेशा याद रखिएगा, ये सारे टेम्पोररी सॉल्यूशन हैं। जैसे ही टाइम मिले आप रबर को तो चेंज करवा ही लीजिएगा। साथ ही कुकर को हमेशा सीटी को उठा करके ठंडा करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, इसको अपने आप ठंडा होने देना चाहिए। इससे इसका जो लाइफ होता है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, रबर जल्दी ख़राब नहीं होता है। ये दूसरा वाला भी जो रबर है इसके ऊपर भी अच्छे से तेल को अप्लाई कर देना है। सेम वही चीज़ है, अच्छे से तेल लगाने के बाद इसको कुकर के ढक्कन में लगा देना है। कुकर के ढक्कन में भी मैं थोड़ा-थोड़ा सा ऑयल को लगा रही हूँ, दो चार बूंद ही लगाना है और लगा करके रबर को फिट कर देना है।
और लास्ट में अगर इतना करने के बाद भी कुकर वर्क नहीं कर रहा है, इसका मतलब इसका रबर जो है बहुत ढीला हो गया है। तब क्या करना है, आप एक सिंपल सा घर में रबर ले लीजिए या सेलो टेप भी ले सकते हैं और इसको कुकर के रबर के ऊपर में अच्छे से लपेट देना है एक साइड से। अगर बहुत ज़्यादा कुकर का रबर लूज़ हो तो दोनों साइड से लपेट दीजिएगा। अभी मैं एक साइड से ही आपको लपेट के दिखा रही हूँ। ऐसे ऐसे राउंड राउंड करके लपेट देना है। लपेटने के बाद जो लास्ट सिरा है उसको बांध देना है। और ये एक्स्ट्रा जो निकला हुआ जो एक्स्ट्रा सिरा है ना, इसको थोड़ा सा कट कर लेना है। कट करने के बाद ये तैयार हो गया। अगर बहुत ढीला हो तो दूसरे साइड भी सेम यही चीज़ कीजिएगा। सेम ऐसा ही करना है, इससे रबर थोड़ा सा टाइट हो जाएगा और तुरंत काम करने लायक हो जाएगा। ये लगा के दिखा रही हूँ मैं आपको। ये देखिए थोड़ा सा टाइट हो गया है, तुरंत खाना बनाने लायक तो हो ही गया है। तो इस tips को भी आप आजमा सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। बाय।